नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में पच्चीस हजार सरकारी नौकरी का रास्ता साफ। जेएसएससी और जेपीएससी की लंबित परीक्षा जल्द लेने का निर्देश के बाद करीब डेढ़ दर्जन परीक्षाओं पर लगा ग्रहण अब खत्म हो गया है। बता दें, झारखंड सरकार के द्वारा दोनों आयोगों को दिए गए निर्देश के बाद राज्य में विभिन्न पदों के लिए करीब पच्चीस हजार नियुक्ति का रास्ता साफ हो गया है। बता दें, सरकार ने जेपीएससी और जेएसएससी को सभी लंबित परीक्षाओं को प्राथमिकता के आधार पर जल्द से जल्द आयोजित कराने को कहा है। अवैध हथियार रखने वालों की खैर नहीं, डीजीपी। पुलिस महानिदेशक एमवी राव ने भाकपा माओवादी को सचेत किया है और कहा कि नक्सली विकास कार्यों में बाधा उत्पन्न कर अपनी कब्र खोद रहे हैं। भयादोहन का खेल अब नहीं चलने वाला है। जनता की नज़रों में उनकी छवि उजागर हो चुकी है। वे विशुद्ध रूप से अपराधी हैं और उनका एकमात्र उद्देश्य भयादोहन कर रंगदारी वसूलना है। पीएम आवास की लंबित राशि के लिए राज्य सरकार ने केंद्र पर बनाया दबाव। केंद्र व राज्य सरकार के बीच विभिन्न मदों की बकाया राशि को लेकर अनबन की स्थिति बनी हुई है। इस बीच राज्य सरकार ने जीएसटी व खनन के बाद प्रधानमंत्री आवास योजना की लंबित राशि जारी करने को लेकर केंद्र सरकार पर दबाव बनाया है। बता दें, राज्य के ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर के साथ हुई ऑनलाइन समीक्षा बैठक में यह मामला उठाया है। आलमगीर आलम ने पीएम आवास योजना के मद में केंद्र की सात सौ सत्तर दशमलव छः पाँच करोड़ की लंबित राशि जल्द जारी करने का केंद्रीय मंत्री से अनुरोध किया है। नियोजन नीति में झारखंड सरकार ने एसएलपी दायर की। राज्य के नियोजन नीति और इस नीति के अनुसार तेरह अनुसूचित जिलों में हुई शिक्षकों की नियुक्ति रद्द करने के आदेश के खिलाफ झारखंड सरकार ने सुप्रीम कोर्ट की शरण ली है। सरकार ने हाई कोर्ट के पूर्व पीठ के आदेश को चुनौती देते हुए सुप्रीम कोर्ट में विशेष अनुमति याचिका एसएलपी दायर की है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने यह याचिका पर सुनवाई की तिथि अभी निर्धारित नहीं की है। देशव्यापी हड़ताल के मद्देनजर ट्रेड यूनियनों ने 26 नवंबर को राज्य भर में खनिजों की ढुलाई ठप करने की तैयारी कर रखी है। हड़ताल को सफल बनाने के लिए आईटक, सीटू और हिंद मजदूर सभा समेत सात ट्रेड यूनियनों ने साझा मोर्चा बनाया है। बता दें, वाम दल भी इस हड़ताल को समर्थन का ऐलान कर चुके हैं। कोयला, लोहा और बॉक्साइट के खदानों से होने वाली खनिजों की ढुलाई रोकने के लिए व्यापक रणनीति बनाई गई है। सत्रह मापदंडों के बाद अल्पसंख्यक छात्रवृत्ति मिलेगी। छात्रवृत्ति घोटाला उजागर होने के बाद इसकी पुनरावृत्ति रोकने के लिए राज्य सरकार ने वित्तीय वर्ष 2020-21 के दौरान सभी संस्थानों और छात्रों के आवेदनों का भौतिक सत्यापन करने का आदेश उपायुक्तों को दिया है। इस आदेश को पूरा करने के लिए सत्रह मापदंड निर्धारित किए गए हैं। बता दें, उन्हें पूरा करने के बाद ही अल्पसंख्यक छात्रवृत्ति दी जाएगी। इस संबंध में कल्याण विभाग के सचिव डॉक्टर अमिताभ कौशल ने राज्य के सभी उपायुक्तों को आदेश जारी किया है।
बाल अधिकारों को बढ़ावा देने के लिए सरकार प्रतिबद्ध, राज्यपाल। संयुक्त राष्ट्र बाल अधिकार समझौता की तीसवीं वर्षगांठ पर राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने यूनिसेफ के बाल पत्रकारों से भेंट की और उनसे बाल अधिकार के मुद्दों पर चर्चा की। राज्यपाल के साथ बातचीत में यूनिसेफ के बाल पत्रकार जानकी कुमारी, फरहीन परवीन और मोहम्मद कैफ ने हिस्सा लिया। बता दें, उन्होंने राज्यपाल को बाल पत्रकारों के लिए किए गए कार्यों, बाल विवाह और बाल श्रम रोकने व बच्चों को स्कूल से जोड़ने आदि प्रयासों के बारे में बताया। रांची से चेन्नई के बीच हवाई सेवा शुरू। रांची से चेन्नई की सीधी कनेक्टिविटी हो गई है। रांची चेन्नई एयरबस 320 ने बिरसा मुंडा एयरपोर्ट से शनिवार को पहली उड़ान भरी। बता दें, एयरपोर्ट डायरेक्टर विनोद शर्मा ने बताया कि फ्लाइट चेन्नई से रांची रोज सुबह आठ बजकर पाँच मिनट पर पहुंचेगा। इसके बाद आठ बजकर चालीस मिनट पर चेन्नई के लिए उड़ान भरेगा। फ्लाइट को 18 नवंबर को ही शुरू किया जाना था, लेकिन ऑपरेशनल कारणों से इसे आज शुरू किया गया। गोड्डा के पथरगामा में छठ व्रती महिलाओं की मौत। महापर्व छठ करने के दौरान गोड्डा जिला के पथरगामा प्रखंड में दो छठ व्रती महिलाओं की मौत हो जाने से अचानक ही मातम छा गया। बता दें, प्रखंड के तुलसी किता गांव के तेज नारायण पंडित की पत्नी मीरा देवी छठ पर्व में उपवास के दौरान शनिवार को बाबाजी पोखरा छठ घाट पर पूजा करने गई थी। छठ घाट पर उसने सूर्यदेव का अर्घ भी नहीं दिया था, तभी अचानक चक्कर खाकर गिर पड़ी। बता दें, परिजनों ने छठ व्रती महिलाओं को उठाकर इलाज के लिए सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पथरगामा ले गए, जहां चिकित्सक डॉक्टर गोपाल यादव ने प्राथमिक उपचार कर बेहतर इलाज के लिए सदर अस्पताल में गोड्डा रेफर कर दिया। बता दें, सदर अस्पताल गोड्डा में इलाज के दौरान छठ व्रती महिला की मौत हो गई। झारखंड में भय एवं खौफ भाजपा। भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता अविनेश कुमार सिंह ने हेमंत सरकार की निंदा करते हुए कहा कि राज्य में भय एवं खौफ व्याप्त है। आज सरकार अपराधियों एवं उग्रवादियों के सामने नतमस्तक है। उन्होंने शनिवार को कहा कि छठ महापर्व के शुभ अवसर पर भी झारखंड की जनता को भी राहत नहीं है। जिस प्रकार खुलेआम सिमरिया थाना क्षेत्र में छठ घाट पर उग्रवादियों के द्वारा एक कोयला व्यवसायी मुकेश गिरी की निर्मम हत्या गोली से की गई, वह इस बात का प्रमाण है। झारखंड सरकार की विधि व्यवस्था चरमरा चुकी है। राज्य में उग्रवादियों ने तांडव मचा दिया है और राज्य के मुख्यमंत्री चैन की बंसी बजा रहे हैं। झारखंड में 175 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है, जो रांची से उनसठ, बोकारो पच्चीस, देवघर पाँच, धनबाद तेईस, दुमका तीन, पूर्वी सिंहभूम अट्ठाईस, गढ़वा तीन, गिरिडीह एक, गोड्डा तीन, गुमला दो, जामताड़ा एक, खूंटी एक, कोडरमा दो, पलामू दो, रामगढ़ आठ, सरायकेला सात, सिमडेगा एक, पश्चिमी सिंहभूम से एक मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख सात हज़ार तीन सौ बत्तीस है, जबकि एक लाख तीन हज़ार नौ सौ संतावन लोग स्वस्थ हुए और नौ सौ पैंतालीस की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या नब्बे लाख पंचानवे हज़ार नौ सौ आठ है, जबकि पचासी लाख बीस हज़ार उनचालीस लोग स्वस्थ हुए और एक लाख तैंतीस हज़ार दो सौ तिरसठ की मृत्यु हो गई।
भारत में नए केस पैंतालीस हज़ार तीन सौ एक मिले हैं। बता दें, भारत में एक्टिव केस चार लाख चालीस हज़ार पाँच सौ चौवन है। वहीं झारखंड में एक्टिव केस चौबीस सौ तीस है। नक्सलियों के खिलाफ तेज होगा अभियान, डीजीपी। झारखंड के डीजीपी एमवी राव शनिवार को चतरा पहुँचे। डीजीपी ने एसपी सहित सभी वरीय पुलिस अफसरों के साथ पुलिस लाइन में बैठक की। बता दें, डीजीपी ने कहा कि नक्सलियों के खिलाफ पुलिस अभियान तेज होगा। पुलिस सूत्रों के अनुसार डीजीपी ने नक्सलियों की बढ़ती गतिविधियों को लेकर जिले के पुलिस अफसरों की जमकर क्लास भी लगाई। उन्होंने जंगलवर्ती और नक्सल प्रभावित इलाकों में खुफिया तंत्र को चुस्त दुरुस्त करने और नक्सलियों की गतिविधियों को लेकर पुलिस बल को विशेष रूप से अलर्ट मोड में रहने का निर्देश दिया। डीजीपी ने जिले के एसपी से शनिवार सुबह कोयला कारोबारी की हत्या की घटना की जानकारी भी ली। राष्ट्र विरोधी शक्तियों के साथ खड़ी है कांग्रेस, दीपक प्रकाश। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सह राज्यसभा सदस्य दीपक प्रकाश ने कांग्रेस पार्टी पर आरोप लगाया है कि वह राष्ट्र विरोधी शक्तियों के साथ खड़ी है। शनिवार को प्रदेश मुख्यालय में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में दीपक प्रकाश ने कहा है कि कांग्रेस पार्टी गठबंधन के साथ मिलकर अनुच्छेद 370 की वापसी की बात करना राष्ट्र विरोधी शक्तियों को बढ़ावा देने जैसा कृत्य है। वैश्विक महामारी में जनता का संयम काबिले तारीफ, सीएम। पहाड़ों की मलिका नेतरहाट में मुख्यमंत्री hemant Soren की अध्यक्षता में शुक्रवार को पलामू डाक बांग्ला परिसर में जनता दरबार आयोजित किया गया। जनता दरबार में मुख्यमंत्री आमजनों की समस्या को रूबरू हुए एवं उपायुक्त समेत जिले के पदाधिकारियों को समस्या समाधान को लेकर त्वरित कार्रवाई के लिए निर्देश दिया। मुख्यमंत्री ने कहा कि वैश्विक महामारी कोरोना संक्रमण के दौरान में आमजनों ने जो संयम दिखाया है वह काबिले तारीफ है। आईएमए सेक्रेटरी से 20 लाख रंगदारी मांगने के मामले में चार अपराधी गिरफ्तार। रांची पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। आईएमए सेक्रेटरी व कांके जनरल हॉस्पिटल के मालिक डॉक्टर शंभू प्रसाद से पीएलएफआई के नाम पर 20 लाख की रंगदारी मांगने के मामले का रांची पुलिस ने खुलासा कर दिया है। बता दें, मामले में चार अपराधियों को दबोचा गया है। धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही। कल से आपको 25 खबरें मिलते रहेंगे, तो वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.